आज बात करेंगे BJP की जो बार-बार तेजस्वे यादव को अलट कर रही है बिहार में महागडबंदन की सरकार को ठीक से दो महिने भी पूरे नहीं हुए हैं कि इस बीच कई राजनितिक खेल खेला जा चुका है इसी का फाइदा उठा कर BJP लगतार अपने पुराने सहयोगी नितीश कुमार पर हमला बोल रही है इस दो महिने में दो मंत्रियों ने अपने पत से इस्तीफा दे दिया और इसका फाइदा BJP लगतार उठा रही है इसी क्रम में सियासी ज्रंग में बिजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजज जैसवाल एक बार स्विरकूत पड़े जैसवाल ने कहा कि नितीश कुमार पर भरोसा नहीं किया जा सकता है इसलिए तेजस्वी यादव उनसे ड़ते हैं साथ ही उन्होंने नितीश की बीजेपी में एंट्री को लेकर भी बड़ी बात कह दी जी हाँ संजज जैसवाल ने ट्वीट कर लिखा है कि तेजस्वी यादव का नितीश कुमार से डड़ना लजमी है नितीश कुमार कब पल्टी मार्ज रहेंगे या उपरवाला भी नहीं जानता साथ ही उन्होंने एक बरसित साफ कर दिया कि भाजपा अब किसी भी कीमत पर नितीश कुमार को वापस नहीं लेगी और 2026 चुनाव के बाद राज़त कारकरताओं की ट्रेनिंग के लिए उनका आश्रम खुलबा कर रहेगी ये पहले मार नहीं है जब संजज आईस्वाल ने नितीश कुमार पर हमला बोला है इससे पहले भी उन्होंने देजस्वी यादव को कई बार अलर्थ किया है कि नितीश कुमार से बच कर रहे हैं वे कभी भी पल्टी मार सकते हैं आपको याद होगा कुछ दिनों पहले भी संजज आईस्वाल ने नितीश कुमार पर चुटकी ली थी जब बीजेपी मंच पर थी और सामने शराबी कुछ दिनों पहले बेतियां में बीजेपी का करक्रम था इसी दोरान मंच पर एक कुछ शराबी पहुँच गया था जिसके बाद बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष संजज आस्वाल ने नितीश कुमार पर चुटकी ली थी और कहा था इसलिए कहता हूँ नितीश जी शराब बंदी करें बेलहार नितीश कुमार के एक और मंत्री का विकेट गिर चुका है सुधाकर सिंग का स्तीफा मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने स्विकार कर लिया है सीम नितीश ने उनका इस्तीफा स्विकार करते हुए राजिपाल फागुच चोहान को अपनी अनुशन सा भेश दी है और उनकी जगह अब प्रेटन मंत्री कुमार सर्वजीत को कृषी विभाग का जिम्मा सौब दिया गया है जबकी प्रेटन विभाग का अतिरिक्तु प्रभार उपमुख्य मंत्री तेजस्पी यादव को दे दिया गया है फिलाल खबर यहीं समाब बिहार जारकंड की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया और और सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया प्राइब करना हमारे से ना भूले यहीं समापज करना भूले शोले तमारे से वाले शुक्रिया जाया है